Hello everyone, very good morning to all of you. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हैंडबुक ऑफ एग्रीकल्चर से आप किस टाइप से नोट्स बना सकते हो। जैसा हमने आपको हैंडबुक ऑफ agriculture ADO के लिए भी सजेस्ट की थी, और कोई भी एग्ज़ाम एग्रीकल्चर रिलेटेड है, चाहे वो स्टेट पीसीएस का हो या फिर upsc का या फिर कोई भी स्टेट एग्ज़ाम इसमें एग्रीकल्चर आता है, तो अगर आपको अपनी एग्रीकल्चर इतनी स्ट्रॉन्ग करनी है कि आपका क्वेश्चंस गलत होने के जो चांसेस हैं वो कम से कम हो, तो आप हैंडबुक पे रिलाई कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हैंडबुक से किस टाइप से हम नोट्स बनाएँ। अगर आप Haryana ADO के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप सबसे पहले एग्रोनॉमी से शुरू कर सकते हैं, जो कि आपका पेज नंबर 964 पे है आई थिंक, ठीक है। उसमें सबसे पहले राइस दिया हुआ है, तो राइस में आपको किस टाइप से नोट्स बनाने हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल आपको नहीं पढ़नी, लेकिन कुछ एक जो फैक्ट है, जैसे हिस्ट्री से आप शुरू करो कि राइस के एविडेंस कहाँ है, क्योंकि आप जानते हो जो बोटेनिकल नेम है, क्रोमोसोम नंबर है, ये आपके आई बी पी एस में पूछे जा सकते हैं, लेकिन आपका थोड़ा सा ADO का एग्ज़ाम डिटेल में पूछ सकता है जो एग्जामिनर है, क्योंकि hpsc एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है। तो नो डाउट आपसे इंडिया जीके नहीं पूछा जा रहा, लेकिन आपकी क्रॉप की हिस्ट्री उसमें पूछी जा सकती है। तो किस टाइप से आप नोट्स बनाओगे, जैसे इसमें पेज नंबर 966 यहाँ पे दिया हुआ है राइस के बारे में। तो राइस के बारे में जो चीज़ें हैं उसके बारे में हम देखें तो 10,000 साल पहले जैसे हमारा जो एग्रीकल्चर का स्टार्टिंग हुई थी नियोलिथिक फेज जिसे हम कहते हैं, ठीक है, उसमें जो यांगसी रिवर है चाइना की, वहाँ पे एविडेंस मिले थे राइस के। और इंडिया के कंटेक्स्ट में अगर हम बात करेंगे तो ये आपके लोथल गुजरात। तो आपसे सीधा एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि evidence of rice in India first कहाँ पे मिले हैं, लोथल में भी कंसिडर किए जाते हैं, एज वेल एज एक कोलिडवा नाम की साइट है वहाँ पे भी। तो इनमें से आपको सिर्फ एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आपका आंसर होगा। और ये कौन सी साइट थी स्पेसिफिक अगर बात करें कौन सी सिविलाइजेशन थी, तो हड़प्पन सिविलाइजेशन या फिर आईवीसी भी जिसे कहते हैं, इंडियन वैली सिविलाइजेशन। इसके अलावा जो और फैक्ट है वो आप अपनी नॉलेज गेन करने के लिए भी पढ़ सकते हैं। जैसे अगर हम बात करेंगे जो इंडिया में राइस है वो इंडिका ग्रुप से बिलोंग करता है। इसके अलावा जो राइस के जो बॉटनिकल नेम है ये सब आप आई थिंक सभी लोग जानते हैं, लेकिन कुछ एक और चीज़ें हैं बोटेनिकल करेक्टर, जैसे जो रूट्स है राइस में उसमें प्राइमरी और सेकेंडरी, उनको किस तरह से क्लासीफाई किया गया है, जो प्राइमरी रूट्स है उनको सेमिनल रूट्स भी कहते हैं, सेमिनल रूट्स। और आपकी जो सेकेंडरी रूट्स है इसको क्राउन रूट, तो आप क्राउन रूट को कंफ्यूज मत करना प्राइमरी रूट के साथ, ये सेकेंडरी रूट है, इसके अलावा एडवेंटेटियस रूट। तो इस टाइप से आपको नोट्स बनाते हुए चलना है। इसके अलावा जो बीच का जो पोर्शन है जिसमें थ्योरी भर भर के दी हुई है, उसको सिर्फ नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ सकते हो या फिर स्किप कर सकते हो, जहाँ पे भी कोई फैक्ट मिले, क्योंकि ADO के एग्जाम में 35 टू 40% फैक्ट आएगा और ये मे भी 50% से भी ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपसे फैक्ट ही पूछा जाएगा। कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा बहुत आपसे इंटरव्यू में आपका टेस्ट किया जाएगा। और इसमें अगर आप और डिटेल में पढ़ो तो जैसे एक चीज़ दी हुई है प्राइमरी रैचिस, तो आपसे डायरेक्ट पूछ सकता है कौन सी क्रॉप से रिलेटेड है, तो ये राइस से। और इसमें बेसिकली क्या होता है, जो main axis of panicle known as primary rachis bears a number of secondary rachis, that is the secondary rachis further branch out into tertiary ones and produced it into smaller branches known as rachilla. तो रेचिला वर्ड कौन सी क्रॉप से रिलेटेड है, राइस से। तो इसलिए हमने आपको हैंडबुक सजेस्ट की थी और आप अपने कॉस्ट बेनिफिट के हिसाब से देख सकते हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट आए थे कि हमने हैंडबुक मंगवा ली तो किस टाइप से पढ़े, तो आप पे डिपेंड है। अगर आपका कोई भी सब्जेक्ट इंटरेस्ट है जिसमें, उससे आप शुरू कर सकते हो। इसके अलावा अगर स्पेशल ADO के लिए तो एग्रोनॉमी, उसके अलावा एक्सटेंशन, प्लांट पैथोलॉजी, सारे के सारे सब्जेक्ट यहीं पे हैं आपको, और कोई भी बुक नहीं लेनी। हॉर्टिकल्चर ये आप अपनी नॉलेज के लिए ADO के हिसाब से मत पढ़ो, और एंटोमोलॉजी, ये चार सब्जेक्ट आप अच्छे से हैंडबुक ऑफ एग्रीकल्चर से कवर कर सकते हो। तो अगर और कोई भी आपको सजेशन चाहिए तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो, आपको ज़रूर रेस्पॉन्स मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।